खबरों की दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। अगर आप भी देना चाहते हैं कोई खबर या जानकारी तो इन नंबरों पर करें संपर्क। बिग बॉस तेरह के विजेता सिद्धार्थ शुक्ला का दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया है। सिद्धार्थ महज 40 साल के ही थे। प्राथमिक जानकारी के मुताबिक कल रात वे दवाई लेकर सोए और सुबह नहीं उठे। सिद्धार्थ शुक्ला टीवी का जाना माना नाम थे और सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते थे। सिद्धार्थ का जन्म मुंबई में हुआ था। उनकी रुचि कभी भी मॉडलिंग और एक्टिंग में नहीं थी। सिद्धार्थ हमेशा से ही बिजनेस करना चाहते थे। अपने लुक्स की वजह से वो लोगों को आकर्षित करते थे। साल 2004 में एक बार मां के कहने पर सिद्धार्थ ने एक मॉडलिंग प्रतियोगिता में हिस्सा लिया। सिद्धार्थ यहां बिना पोर्टफोलियो के ही पहुंच गए। ज्यूरी ने सिद्धार्थ के लुक्स को देखकर ही उन्हें चुन लिया था। सिद्धार्थ ने मां के कहने पर बेमन से इस प्रतियोगिता में हिस्सा लिया था, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि ये उनकी किस्मत बदल देगा। सिद्धार्थ ने इस प्रतियोगिता को जीत लिया। इसके बाद सिद्धार्थ को साल 2008 में तुर्की में होने वाले दुनिया के सबसे बड़े मॉडलिंग शो में भेजा गया। वहां भी सिद्धार्थ ने जीतकर देश का नाम रोशन किया था। सिद्धार्थ ने वापस आने के बाद भी मॉडलिंग जारी रखी। बाद में उन्होंने एक फेयरनेस क्रीम के कमर्शियल एड में भी काम किया। इस एड के बाद उन्हें टीवी शो बाबुल का आंगन छूटे ना में लीड रोल मिला। हालांकि उन्हें इस धारावाहिक से खासी पहचान नहीं मिली। इसके बाद उन्होंने कलर्स टेलीविजन के शो बालिका वधू में शिव का किरदार किया। इस धारावाहिक से सिद्धार्थ ने खासी पहचान बनाई। इसके बाद सिद्धार्थ कलर्स के ही एक शो दिल से दिल तक में रश्मि देसाई के साथ नजर आए। इस धारावाहिक में दोनों की जोड़ी को काफी पसंद किया गया। उन्होंने साल 2013 में डांस रियलिटी शो झलक दिखला जा में भी हिस्सा लिया था। इस शो के जज करण जौहर थे। सिद्धार्थ के लुक से इंप्रेस होकर करण ने शो के बाद सिद्धार्थ को अपनी फिल्म हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया में अहम रोल भी दिया था। सिद्धार्थ शुक्ला और शहनाज गिल की जोड़ी काफी मशहूर थी। ये दोनों बिग बॉस तेरह में ही मिले थे। सिद्धार्थ इस शो के भी विनर रहे। दोनों की आए दिन रिलेशनशिप की अफवाहें भी उड़ती रहती थीं। सिद्धार्थ की अचानक मौत की खबर से इंडस्ट्री और उनके फैंस में शोक की लहर दौड़ गई है।
सब्सक्राइब करें ABnews INDIA के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि हम रखते हैं आपको हर पल अपडेट।